हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम जानेंगे मीन राशि 2024 के बारे में। 2024 में मीन राशि का कैरियर, व्यापार, प्रेम, शिक्षा और आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। राशि चक्र में 12 राशियां होती हैं और प्रत्येक राशि की अपनी ताकत और कमजोरियां, विशिष्ट लक्षण, इच्छाएं और जीवन और लोगों के प्रति अपना दृष्टिकोण होता है। ज्योतिष के मुताबिक देखें तो आपके जीवन और व्यक्तित्व पर आपकी राशि का सबसे अधिक प्रभाव है। ज्योतिष हमें जन्म के समय के अनुसार सूर्य, सितारों और ग्रहों की स्थिति के आधार पर किसी व्यक्ति की बुनियादी विशेषताओं, दोषों और भय की एक झलक दे सकता है। मीन राशि पर विस्तार के ग्रह बृहस्पति का शासन माना गया है, जो व्यक्ति को आशीर्वाद और आध्यात्मिकता की तरफ रुझान प्रदान करते हैं। वर्ष 2024 में मई से कैरियर, धन, रिश्ते आदि के संबंध में इस राशि के जातकों की औसत परिणाम प्राप्त होंगे, क्योंकि शनि, राहु, केतु का गोचर वर्ष 2024 में आपके लिए ज़्यादा अनुकूल नहीं होने वाला है। मई 2024 से पहले बृहस्पति आपके दूसरे भाव में स्थित होंगे। पहले और दसवें भाव के स्वामी के रूप में बृहस्पति की स्थिति आपके लिए अनुकूल नहीं रहने वाली है। शनि वर्ष 2024 में आपके बारहवें भाव में स्थित होगा और यह काम में होने वाली देरी को दर्शाता है। इसके अलावा वर्ष 2024 में छाया ग्रह राहु और केतु की दूसरे और आठवें भाव में स्थिति भी आपके लिए ज़्यादा अनुकूल नहीं रहने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं 2024 में मीन राशि की आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। मीन 2024 राशिफल के अनुसार आर्थिक जीवन के संदर्भ में यह साल मिश्रित रहने वाला है। विशेष रूप से 5 फरवरी से 15 मार्च तक का समय साल का सबसे अच्छा समय साबित होगा, क्योंकि इस अवधि में आपके दूसरे भाव का स्वामी मंगल उच्च का रहने वाला है और आपके निवेश में ग्यारहवें भाव में मौजूद रहेगा, इसलिए यह समय निवेश के लिए उत्तम माना जा रहा है। दूसरे भाव में मेष राशि की सक्रियता और साल की पहली छमाही में दूसरे घर में बृहस्पति की उपस्थिति से आपकी बचत और बैंक बैलेंस में वृद्धि के प्रबल आसार हैं, लेकिन साथ ही छठे घर में सिंह राशि की सक्रियता से आपके उधार और कर्जे में भी वृद्धि होने की आशंका है। इसके बाद आपके बारहवें भाव में शनि की उपस्थिति निश्चित रूप से आपके खर्चों को कम करने में सहायक साबित होगी, लेकिन साथ ही आपके एकादश भाव का स्वामी बारहवें भाव में गोचर कर रहा है। ऐसे में अगर जन्म कुंडली में शनि की स्थिति अनुकूल नहीं है या दशा अनुकूल नहीं है तो निवेश से नुकसान होने की आशंका बढ़ सकती है। इसके बाद 20 अक्टूबर 2024 से साल के अंत तक का समय आपके लिए ज़्यादा अनुकूल नहीं रहने वाला है, क्योंकि इस दौरान आपके द्वितीय भाव के स्वामी मंगल कमजोर रहने वाले हैं, जिसके चलते आपकी बचत और बैंक बैलेंस में गिरावट देखने को मिल सकती है। इसलिए इस अवधि में विशेष रूप से आपको सावधान रहने की सलाह दी जाती है।
मीन 2024 स्वास्थ्य राशिफल। इस साल आपकी राशि में राहु लग्न होने के कारण आप कुछ छोटी मोटी बीमारियों से परेशान हो सकते हैं। यदि आप पहले से ही किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो बहुत अधिक सतर्क और सावधान रहें। अनुशासित तरीके से दिन के कामों को निपटने के साथ संतुलित आहार लें। सुबह जल्दी उठकर व्यायाम करें, योग का अभ्यास करें। किसी आर्थिक मुद्दे या विरोधी को लेकर अत्यधिक तनाव और चिंता महसूस कर अपनी जीवन शैली खराब न करें, वरना आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अपनी जीवन शैली में सुधार करने का प्रयास करें, अत्यधिक चिड़चिड़े न हो, अन्यथा यह सब बातें आपके स्वास्थ्य को विशेष रूप से प्रभावित कर सकती हैं। सामान्य तौर पर आपको सलाह दी जाती है कि नियमित रूप से रूटीन चेकअप कराते रहें, अन्यथा इस अवधि के दौरान आपको कोई बड़ी परेशानी होने की प्रबल आशंका बन रही है। स्वास्थ्य के संदर्भ में एक भी गलत उठाया गया कदम आपके स्वास्थ्य पर बेहद बुरा असर डाल सकता है, इसलिए अति आत्मविश्वासी होने से बचें और अपने स्वास्थ्य को गंभीरता से लें। स्वास्थ्य ही जीवन का सबसे बड़ा धन है। इस मूल मंत्र को अपने जीवन में अवश्य उतार लें। मीन कारोबार राशिफल 2024। ज्योतिष राशिफल के अनुसार इस साल आपका करियर चमक सकता है, क्योंकि परिस्थितियाँ आपके करियर के अनुकूल रहने वाली हैं। यदि आप मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहते हैं तो इस साल आपका करियर भी काफ़ी ऊंचाइयों को छू सकता है। कार्य क्षेत्र में आपको नई पहचान मिलेगी। आपकी छवि मेहनती और ईमानदार कार्यकर्ता की होगी। नौकरी में आपको पदोन्नति भी संभव है। प्रमोशन से जुड़ी अच्छी खबर आपको मिल सकती है। अपने अंदर अहंकार को न पनपने दें। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपके लिए कई मौके आएंगे, ऐसे में उन मौकों का फायदा उठाने के लिए तैयार रहें। खुद को तकनीकी प्रेमी बनाएं। कैरियर जीवन के लिए समय थोड़ा चुनौतीपूर्ण हो सकता है। इस समय खुद को पूरे अनुशासन में रखें। ऐसा काम न करें जिससे आपकी छवि खराब हो। बेवजह के विवादों से दूर रहें। अपने वरिष्ठों के दिशा निर्देशों का पालन करें। यदि आप किसी व्यवसाय में हाथ आजमा रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है। इस वर्ष आपके व्यापार में वृद्धि होगी और उसका विस्तार भी संभव है। अपने आप को एक सफल उद्यमी बनाएं और जोखिम लेने से न डरें। इस वर्ष आपके साहस और आत्मविश्वास में कमी नहीं आएगी, जिससे आप बड़े से बड़े कार्य को आसानी से कर पाएंगे। मीन प्रेम राशिफल 2024। 2024 का मीन प्रेम राशिफल प्रेम करने वालों के लिए एक चुनौतीपूर्ण वर्ष का सुझाव देता है। आप अपने रिश्तों में अच्छे और बुरे दोनों क्षणों का अनुभव करेंगे। राहु और केतु की स्थिति के कारण 2024 की शुरुआत कठिन हो सकती है। प्यार में पड़े सिंगल मीन राशि वालों के लिए यह साल कुछ खास नहीं रहेगा। आपको रिश्तों में विश्वासघात का सामना करना पड़ सकता है या किसी तीसरे व्यक्ति को लेकर झगड़ा भी हो सकता है। मजबूत रहें और 2024 में अपने प्रेम जीवन का अधिकतम लाभ उठाने के लिए इन चुनौतियों पर काम करें। लिव इन में रहने वाले जोड़ों का दिल टूटने या अलग होने की समस्या भी आपको हो सकती है। ब्रेकअप से बचने के लिए अपने रिश्तों में नरमी बरतें। 2024 का उत्तरार्ध राहत लेकर आएगा। आप अपने रिश्तों की अधिक सराहना करना शुरू कर देंगे। विश्वास और प्यार से आप सफल हो सकते हैं और किसी भी चुनौती से निपट सकते हैं। आपका साथी आपको समझेगा और आप पर भरोसा करेगा, जिससे 2024 का मध्य आपके लिए बेहतर रहेगा। 2024 में मीन राशि वालों के लिए प्यार और रोमांस महत्वपूर्ण रहेगा।
आप एक नया रिश्ता शुरू कर सकते हैं जो लंबे समय तक चलेगा। यह वर्ष आपके परिवार के लिए खुशियाँ और सफलता लेकर आएगा। परिवार के सदस्यों में नज़दीकियाँ बढ़ेंगी और साथ मिलकर गतिविधियाँ करेंगे। पारिवारिक यात्रा समझ और संबंधों को बेहतर बनाने में मदद कर सकती है। यदि आप पहले से ही किसी रिश्ते में हैं तो इस वर्ष रोमांटिक तारीखों का आनंद लें। कुछ जोड़े परिवार के समर्थन और अनुमोदन से विवाह भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर 2024 प्यार से भरा रहेगा, लेकिन कुछ नोकझोंक भी हो सकती है। अच्छे पलों का आनंद लें और चुनौतीपूर्ण पलों से सीखें। मीन शिक्षा राशिफल 2024। अगर आप विद्यार्थी हैं तो इस साल आपका पढ़ाई में किसी प्रकार की उपलब्धि मिल सकती है, लेकिन अब पढ़ाई पर ध्यान देना होगा। आपका ध्यान किसी कारण में भटक सकता है। आप परीक्षा में अपना सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास करेंगे और इसका सकारात्मक परिणाम आपको मिल सकता है। अगर आप इंजीनियर के छात्र हैं तो आप अपने प्रोजेक्ट पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। इसके अलावा जो छात्र विदेशी भाषा सीख रहे हैं या विदेशी भाषा से संबंधित कोई कोर्स या डिप्लोमा कर रहे हैं, उनके लिए यह साल खास हो सकता है। अपने शिक्षकों का सम्मान करें और एक अनुशासित छात्र बने। अनुशासन से बड़ी से बड़ी आप परीक्षा पास कर सकते हैं। सिलेबस के साथ साथ अच्छे लेखकों की किताबों को भी पढ़ें। विद्यार्थी जीवन में साहित्य से मित्रता करें। जो छात्र किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता होगी। उसके साल की प्रतियोगिता आसान नहीं होगी। आपको सफल होने के लिए पसीना बहाना होगा। मन में जिज्ञासा का गुण विकसित करें। यदि आप जिज्ञासु नहीं बनते हैं तो आप पीछे भी रह सकते हैं। मीन वैवाहिक राशिफल 2024। अगर आप शादीशुदा हैं तो 2024 आपके लिए खास हो सकता है। इस साल दाम्पत्य जीवन में बहुत कुछ अनुभव कर सकते हैं। जीवन साथी आपकी खुशियों की वजह बनेंगे। आपको कुछ ऐसे कटु अनुभवों से भी गुजरना पड़ सकता है जिससे आपको निराश होना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति न आए तो बेहतर होगा। इस बात को अपने दिमाग में रखें। अपने जीवन साथी को उनके हिस्से के लिए पर्याप्त समय दें। दोनों के बीच अहंकार का टकराव हो सकता है या किसी गलतफहमी के कारण विवाद होने की संभावना दिख रही है। इसलिए रिश्ते में अहंकार न लाएं और अगर कोई संदेह या भ्रम है तो उसे तुरंत दूर कर लें। इससे आपके वैवाहिक जीवन में परेशानी नहीं आएगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, ऐसे में उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उनका मनोबल न टूटने दें। अगर आपका जीवन साथी आपसे किसी बात को लेकर नाराज है तो उस गलती को दोबारा न दोहराएं। इससे आप अपने जीवन साथी के सामने एक समझदार साथी बनेंगे। संतान के स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है। मार्च में स्वास्थ्य का ध्यान रखें। संतान अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे और ये देखकर आप प्रसन्न होंगे। अगर वह किसी तरह की जिद करता है तो उसे प्यार से समझाएं। वैवाहिक जीवन को सुखी रखने के लिए आपको अपने वैवाहिक जीवन के प्रति समर्पित रहना होगा।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।